CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो हमारी class 10 History के सेकेंड चैप्टर जिसका नाम है Nationalism in India, उसके 2019 के 5 मार्क्स के क्वेश्चन की सीरीज चल रही थी। टोटल 12 क्वेश्चंस हैं जो कि 2019 में 5 मार्क्स के आए हुए हैं और इस सीरीज में हम क्वेश्चन वाइज अलग-अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक फुल लेंथ वाली वीडियो भी मैंने अपलोड की है जहां पर ये सारे 12 क्वेश्चन एक वीडियो में आपको मिल जाएंगे। उसे देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से देख सकते हो। क्वेश्चन वाइज वीडियो देखना चाहते हो तो इस सीरीज को आप फॉलो कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 6 तक वीडियो अपलोड हो चुकी है। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 7 डिस्कस करेंगे।
अब सेवेंथ क्वेश्चन हम देखते हैं, how had peasants and tribal participated in Non-Cooperation Movement. अब जो पीजेंट्स थे यानी जो किसान वगैरह थे और जो ट्राइबल्स थे यानी आदिवासी, वो इस Non-Cooperation Movement में किस तरह से पार्टिसिपेट किए, इसे आपको Explain करना है। तो ये भी डायरेक्ट बुक का क्वेश्चन है। आप बुक के अंदर 2.2 rebellion in the countryside वाला टॉपिक देखेंगे तो यहाँ पर दिया हुआ है Non-Cooperation Movement के बारे में। तो यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पीजेंट्स एंड ट्राइबल्स और अगले पेज में यहाँ लिखा हुआ है अवध पीजेंट। तो ये पूरे पैराग्राफ के अंदर पहले आपका पीजेंट्स के बारे में डिस्कशन है, उसके बाद ट्राइबल्स यानी आदिवासी का डिस्कशन है। तो पहले हम पीजेंट्स का पार्टिसिपेशन देखते हैं इन एनसीएम। पहला पॉइंट है in Awadh peasants were led by the Baba Ramchandra. Awadh के जो किसान थे उनको लीड कौन कर रहा था? ये थे बाबा रामचंद्र। ये एक सन्यासी थे। पहले क्या किया गया था, इनको फीजी ले जाया गया था इंडेंचर्ड लेबर की तरह, यानी इनको मजदूर बना के ले जाया गया था फीजी। वहां पर इनसे मजदूरी कराई जा रही थी। बाद में ये सन्यासी बन गए और ये इसको लीड कर रहे थे इस मूवमेंट को। ये मूवमेंट किसके खिलाफ थी? यानी ये Non-Cooperation Movement में तो शामिल थे, लेकिन इनका मकसद क्या था कि इस मूवमेंट में शामिल होके इन्हें जो ताल्लुकदार्स हैं, ये एक अरबिक वर्ड है, यानी ये लोग क्या करते थे, ज़मींदार होते थे, इनके पास ज़मीनें होती थी और ये टैक्स वगैरह वसूल करते थे लोगों को ज़मीन किराए पे देके। तो इनके खिलाफ और जो लैंडलॉर्ड्स हुआ करते थे इनके खिलाफ ये मूवमेंट चलाई गई थी, क्योंकि ये लोग जो थे ताल्लुकदार्स और लैंडलॉर्ड, ये जो किसान थे उससे बहुत ज़्यादा किराया वसूलते थे। And a variety of other cesses, यानी और तरीके के उपकार, यानी ये कहते थे कि हमको टैक्स भी दो और दूसरी तरीके के गिफ्ट के सामान भी हमको दो, यानी जिसकी खेती कर रहे हो उसमें से भी सामान दो, पैसा अलग से दो। तो इस मूवमेंट के अंदर उन्होंने ये डिमांड उठाई, रिडक्शन ऑफ रेवेन्यू, यानी जो हमसे टैक्स वसूला जा रहा है, रेवेन्यू लिया जा रहा है, पैसे की डिमांड की जा रही है, वो कम हो, कम पैसा लिया जाए। एबॉलिशन ऑफ बेगर, या बीगर क्या होता है, ये ऐसे मजदूर होते हैं जिनसे काम तो कराया जाता है लेकिन पैसा नहीं दिया जाता, यानी उनको काम पे लाते हैं और कहते हैं तुमको दो वक्त की रोटी मिलेगी, खाना मिलेगा, पैसा हम नहीं देंगे।
तो ये लोग जो थे डिमांड उठा रहे थे अवध के जो पीजेंट थे कि इस बिगर वाले सिस्टम को ख़त्म किया जाए, हमको जो काम कराया जाए उसकी सैलरी दी जाए, and social boycott of oppressive landlords, और जो ये जुल्म करने वाले लैंडलॉर्ड्स हैं, ज़मींदार हैं, इनका सामाजिक बहिष्कार किया जाए। क्या था अगले पॉइंट में हम देखते हैं। मैनी प्लेसेस नाई धोबी बंद वर ऑर्गेनाइज बाय पंचायत। अब पंचायत बुलाएगी, उसके अंदर नाई यानी जो बाल काटने वाले होते हैं बार्बर, और धोबी आपका जो वॉशरमैन होते हैं उनको बुलाया गया और उनसे कहा गया कि इनके बाल भी ना काटो, यानी ये जो लैंडलॉर्ड है ना, इनके आपको बाल भी नहीं काटने हैं और इनके कपड़े भी नहीं धोने हैं। अब ट्राइबल्स का पार्टिसिपेशन किस तरह था इस एनसीएम में? अब ये जो आदिवासी लोग थे वो गडम हिल्स जो कि आंध्र प्रदेश है वहाँ पास रहते थे, और इन्होंने ये जो गडम हिल्स के ट्राइबल थे, आदिवासी थे, इन्होंने एक गोरिल्ला मूवमेंट स्टार्ट की थी। गोरिल्ला मूवमेंट क्या होता है? ये गोरिल्ला एक वॉरफेयर होता है, यानी जंग लड़ने का, लड़ाई लड़ने का एक तरीका होता है। इसमें क्या होता है, डायरेक्ट आमने सामने लड़ाई नहीं होती, बल्कि लोगों का एक ग्रुप बनता है, उनके पास हथियार होते हैं, वो छुप कर अटैक करते हैं। मान लो कहीं फौज जा रही, वहाँ पर छुप कर अटैक कर दिया, जैसे टेररिस्ट वगैरह करते हैं, तो वैसे ही ये लोग काम करते थे। जहाँ ब्रिटिश की आर्मी दिखी, थोड़े लोग दिखे, वहाँ पर चुपके से अटैक किए और कहीं जाके छुप गए। और इसे स्टार्ट करने वाला कौन था? अल्लूरी सीताराम राजू था। अब ये जो ट्राइबल लोग थे ये क्या बिलीव करते थे? फोर्स में, यानी ताकत के बल पे अपनी जंग को जीतने में विश्वास करते थे। And violated the British restriction, और जो ब्रिटिशर्स ने जो कानून बनाए थे, जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे, पाबंदियां लगाई थी, उनको ये तोड़ रहे थे। अब क्या पाबंदी लगाई थी ब्रिटिशर्स ने? ये अपने ज-, जो जंगल के अंदर अपने जानवरों को चरा नहीं सकते थे, फॉरेस्ट के अंदर ये जा नहीं सकते थे, तो इसका इन्होंने ताकत के बल पर वायलेशन किया कि हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे। Persuaded people to wear khadi and stop drinking. और गांधी जी के साथ कुछ मामलों में ये साथ थे कि ठीक है, गांधी जी की कुछ बात ये मानते थे। जैसे गांधी जी ने डिमांड उठाई थी कि यहाँ के जो खादी के कपड़े हैं जो इंडिया में लोकल बनने हैं उसको पहना जाए, तो ये लोग इसका सपोर्ट कर रहे थे कि खादी कपड़े पहनना चाहिए और स्टॉप ड्रिंकिंग यानी दारू वगैरह नहीं पीना चाहिए, नहीं तो इधर उधर कहीं टुन्न होके पड़े रहोगे तो कैसे अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ोगे। जब गवर्नमेंट ने इनको, इन पे फोर्स किया, इन पे दबाव बनाया to contribute beggar for road building, यानी रोड बनाने के लिए इनको मजदूरी पे रख रहे थे, लेकिन एक बिगर की तरह कि काम कराएंगे पैसा नहीं देंगे, तो इससे ये लोग गुस्सा गए। द हिल पीपल रिवॉल्टेड, उसके खिलाफ इन्होंने जंग का ऐलान कर दिया, विद्रोह कर दिया। तो ये थी कहानी पीजेंट्स और ट्राइबल्स की।
इस सीरीज़ के और भी क्वेश्चंस की वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर क्वेश्चन वाइज वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। Okay, thank you.